लफ्जों में क्या तारीफ करूं आपकी, लफ्जों में कैसे समाऊं आपको। जब लोग हमारे प्यार के बारे में पूछेंगे, मेरी आंखों में मेरे जाने मन सिर्फ मेरा ये यूट्यूब परिवार ही नजर आएगा। Valentine Day की बहुत सारी शुभकामनाएं। Happy Valentine Day. जय माता दी। कमेंट्स में जय माता दी जरूर लिखे। वैसे तो I love you बोलने का दिन आज तो मुआ, किस करने का दिन है। आप सबको हैप्पी Valentine Day, क्योंकि मेरा वैलेंटाइन आप हैं। किसने कहा जिसे आशिकी करते हैं, मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, वही अपना होता है। इश्क है तो इश्क का इजहार होना चाहिए, चेहरे से भी आपको बीमार होना चाहिए। और वो क्या है, ये इश्क नहीं आसान, इतना समझ लीजिए एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। हम तो मर चुके हैं तुम्हारी आशिकी में यूं ही, अब क्या हमें घुट घुट कर मारोगे। आपका स्वागत अभिनंदन है भाई। सभी लोगों को Valentine Day की हार्दिक शुभकामनाएं। आप मेरा वैलेंटाइन है, आप मेरा प्यार है, आप मेरी मोहब्बत, आप मेरा जुनून, आप मेरा इश्क है, आप मेरा परिवार है। आप सबको wish you very very happy Valentine Day. और वैलेंटाइन बनाने के लिए कोई धर्म मना करता होगा करे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। जहां खुशी मिले, the every day is a Valentine Day, every hour is a Valentine hour. मुझे औरों का तो पता नहीं, हमारा परिवार तो हर रोज जय माता दी लिखकर और माँ का दीवाना होकर हर कोई मुझे वैलेंटाइन बोलता है, कोई मुझे दीदी बोलता है, कोई भाभी बोलता है, कोई माँ बोलता है। कितना अच्छा लगता है। पर मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त, आपकी दीवानी, आपकी आशिक, आपकी अपनी आपके सामने हाजिर हो गई हूँ। आपको आज के दिन की हार्दिक शुभकामनाएं। अब मुझे इस उम्र में तो किसी से प्यार होने से नहीं रहा, आपको तो प्यार है, तो चलिए आज आपको आपके प्यार से मिलवाते हैं। मुझे आपसे प्यार है, मुझे देवा से प्यार है। मेरा वैलेंटाइन वो है, वो मुझे गिफ्ट करेगा। जैसा कि मैंने आपको अपनी वीडियो में पहले भी बताया था कि ये लंबे लंबे राक्षसों वाले नखून मुझे देवा ने ही गिफ्ट करें। लगाना मम्मा अच्छी लगोगी, मम्मा अच्छी लगोगी। तो ये उसका वैलेंटाइन गिफ्ट है मुझे, जो उसने मुझे दिया और मैंने लगाया। Thank you for this Deva. And Dev, I love you so much. Valentine means it's you, Valentine mean is Suresh ji, and I am blessed I have you both. मैं तुम दोनों से बहुत प्यार करती हूँ और हमेशा करती रहूँगी। तुम मेरी ज़िंदगी और मेरी स्ट्रेंथ हो। एक आंख तुम हो, एक आंख पापा हैं। और किसी भी आंख की खासियत ये होती है कि एक आंख इधर मुड़े तो दूसरी अपने आप ही उधर मुड़ती है। That you guys are very special. लेकिन इन आंखों के ऊपर दिमाग है, and that is you my परिवार। प्यार जिनसे आप करते हैं उन्हें शुक्रवार वाले दिन जरूर मिले। पहले तो ये बात समझ लीजिए, अपने प्यार के प्रसंगों को अच्छा करने के लिए उन्हें शुक्रवार वाले दिन जरूर मिलना चाहिए। शुक्र अगर आपका अच्छा हो, वीनस अगर आपका अच्छा हो, तो प्यार, इश्क, मोहब्बत परवान चढ़ जाता है। तो जिन्हें आप प्यार करते हैं उनसे शुक्रवार वाले दिन जरूर मिले।
उन्हें समय समय पर इलायची खिलाते रहें। गोलोचन का टीका मिलाकर लगाकर अपने माथे पर हम ऐसे व्यक्ति से मिलें जिसे हम प्यार करते हैं या वो हमें प्यार करता है तो हमारे रिश्ते मजबूत होते हैं। लेकिन कभी भी अपने प्यार करने वाले दीवाने को इत्र गिफ्ट में नहीं देना चाहिए। इत्र तोहफे में देने से रिश्ते खराब होते हैं। अगर कोई बहुत अच्छी फ्रेग्रेंस या इत्र आप उन्हें देना चाहते हैं, बिल्कुल दीजिए आप उन्हें, लेकिन इसके बदले में उनसे एक रुपया ज़रूर ले लीजिए। इत्र का प्रयोग आपको ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए जब आप अपने प्रेमी से मिलने जा रहे हो या फ़ोन पर बात कर रहे हो, क्योंकि प्यार की असली पहचान तो 2020 में हुई जब सब घरों के अंदर बंद हो गए और किसी की किसी से मुलाकात नहीं हुई। बाप रे बाप, पूछिए मत लोगों ने किस हद तक इंटरनेट को और यूट्यूब को और वीडियो कॉलिंग्स को thank you कहा, जहां अपने के नज़ारे छत पर जाकर, बाथरूम में जाकर, धीरे बोलना पापा घर पर हैं, वीडियो कॉलिंग होती रही। सही कह रही हूँ ना? हम्म, इतना मम्मी पापा भी समझते हैं ना, बेवकूफ़ मत समझो मम्मी पापा को तुम। नारियल, धतूरा, कपूर पीस कर अगर शहद में मिलाकर ऐसे व्यक्ति के माथे पर लगा दिया जाए जिससे आप प्यार करते हैं तो उसका वशीकरण हो जाता है और वो आपके वश में होकर आपके पीछे पीछे घूमने लगता है। लेकिन is it that कि किसी को अपने वश में वशीकरण से करना पड़े? अरे जिसे हम प्यार करते हैं वो हमारी आंखों की कशिश में घूम कर चला आए। आप भी तो मुझे प्यार करते हैं, रोज सुबह मेरे वीडियो का इंतजार करते हैं। दीवानगी हो तो ऐसी हो। मुझे भी देखिए, एकादशी भूख प्यास मुझे कुछ नहीं लगती, मुझे आपकी दीवानगी दिखाई देती है। बस काम करना है, बस वीडियोस बनानी है, बस यूट्यूब पर लोगों को बताना हो अब वैलेंटाइन है, हो अब ये है वो है वो है। प्यार में ना झुकना आना चाहिए, प्यार के अंदर एहसास होना चाहिए, लेकिन सबसे पहले हमें करना चाहिए बिलीव इन कर्मा। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और आप इस वक्त मेरा यूट्यूब वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि मैंने इस पर जुड़ी हुई फेसबुक की जो वीडियो ना वो पार्क में बना दी। मैंने सोचा बाहर के खूबसूरत नज़ारे आपको दिखा दूं और ये वीडियो मैं अपने अंदर अपने ऑफिस में बैठकर शूट कर रही हूँ। सच बताऊं बाहर बहुत सर्दी थी, हुई हुई लग रही थी, तो मैंने तो अनिल से कहा अनिल अंदर चलते हैं, अंदर बैठ के शूट करेंगे। और प्यार के अंदर सबसे खूबसूरत चीज़ मैंने जो महसूस करी वो क्या है, जो भाई लड़का लड़की आते हैं अपने प्यार की शिकायतें करते हैं, मैम ये मुझे टाइम नहीं देते, मैम ये मुझसे बात नहीं करते, और ज़माना हो गया मेरे लिए तोहफा भी नहीं लाए। पता नहीं किसने ये गिफ्ट की प्रथा शुरू की होगी, लेकिन अपनी मन की बात को किसी तक पहुंचाने के लिए गिफ्ट बहुत ज़रूरी है। गिफ्ट देते रहें, लेकिन आप लड़का हैं और लड़की को गिफ्ट दे रहे हैं तो मैं आपसे हमेशा कहूँगी लड़की या लड़के को गिफ्ट भी दे रही है और आर्थिक स्थितियाँ सही है तो चांदी सोना दीजिए, क्योंकि अपना कल भी संवारिए, उसे इकट्ठा कीजिए। और ऐसे गिफ्ट तोहफे मत दीजिए कि जब ब्रेकअप हो जाए तो उसकी आप एक पार्टी करें और फिर आप एक दूसरे से गिफ्ट वापस लें दें। आप चॉकलेट देना दें, आप टैडी दे ना दें, आप पास हो या दूर हो, बट आपके दिल की धड़कन की आवाज़ ऐसी हो कि एक बंदा याद करे और दूसरे का कॉल आ जाए। सही मानों में उसे प्यार कहते हैं। तोहफे ज़रूर देते रहें, लेते रहें। प्यार में लाल रंग का विशेष महत्व है, रोज़ दें, लाल कपड़े ज़्यादा पहने, खुशबू का प्रयोग ज़्यादा करें, एक दूसरे पर विश्वास भरपूर करें, रिश्तों में एक दूसरे को जगह दें। तुम अपना मेरे को मेल ईमेल का पासवर्ड दे दो, इंस्टा का पासवर्ड दे दो, तुम्हारे फेसबुक का पासवर्ड दे दो। प्यार में ना नाचे नहीं, अपने आप को बिछाए नहीं, भीख नहीं मांगे। प्यार प्यार है, प्यार किया है, खुद को बेचा नहीं है। प्यार किया तो डरना क्या, ये समझ लीजिए। कभी खुशी कभी गम, एक बात अच्छे से समझ लीजिए। क्यों दूं मैं अपने फेसबुक का पासवर्ड पासवर्ड अपने ईमेल आईडी का पासवर्ड? दैट्स माय प्राइवेसी. क्योंकि प्यार, आशिकी, मोहब्बत करने के सिवा भी आपकी जिंदगी के अंदर एक स्पेस है, दैट्स यू. आपने बैंक में कितने पैसे रख रखे हैं, दैट्स यू. आपको किसके मेल आ रहे हैं, दैट्स यू. अपने पार्टनर को हर चीज बतानी चाहिए, लेकिन अपनी प्राइवेसी को इस तरह से मत करो। प्यार की ना कभी भीख मत मांगो, ना चाहो किसी को इतना कि सनम बेवफा हो जाए। अपनी इज्जत बनाए रखें और दूसरे की इज्जत करते रहें। अपने बीच में कभी शक ना आने दें, अपने बीच में कभी कोई दोस्त ना आने दें। प्रेमी का अपमान कभी गैरों के बीच में ना करें। किसी की भी प्यार की कहानियां ना सुने और ना ही अपने प्यार की कहानियां सुनाएं। अपने प्रेमी को दूसरे प्रेमी के साथ जज कभी ना करें। उस बंदे की पर्सनालिटी उसकी है, आपकी अपनी है। आपने जिस भी दिन अपनी सहेली को अपने प्यार के बारे में बताना शुरू कर दिया, जिस दिन आप दोनों के बीच में आपका भाई, प्रेमी, दोस्त, सहेली, यार, फ्रेंड कोई भी आ जाए, उसी दिन से मिसअंडरस्टैंडिंग शुरू होती है। उससे पहले सब कुछ स्मूथ चलता है, क्योंकि फिर आप अपने दिमाग की जगह दूसरे का दिमाग भी उसमें मिला देते हैं। और प्यार में ना दिमाग इस्तेमाल नहीं होता, वो प्यार तो प्यार ही होता है, गलत होता है, सही होता है, नहीं समझ में आता। आप अपने प्यार में जो शादीशुदा है उनके लिए भी एक छोटी सी रेमेडी दूंगी कि आपके हस्बैंड आपको मारते हैं, पीटते हैं, बदतमीजी करते हैं, लेकिन आप ये कहती हैं कि मेरा मायका स्ट्रांग नहीं है, राखी जी मुझे अब इन्हीं के साथ रहना है, ज़िंदगी इसी के साथ बितानी है, मैं इस आदमी को छोड़ नहीं सकती। तो फिर उस आदमी को बदनाम भी मत करिए। अपने बच्चों के सामने अपने पति को हीरो बना रहने दीजिए, उसमें चाहे हजार कमी हो, क्योंकि आज आप जिसको जीरो बना रही हैं और अपने आप को अबला नारी बना रही हैं, यही बच्चे कल आपकी इज्जत नहीं करेंगे, क्योंकि पहले तो इन्हें पता होगा कि पापा इज समवेयर एल्स, दूसरा मम्मी अकेली हैं, तीसरा मम्मी 24 घंटे पापा की बुराई कर रही हैं। और मैं आपको अपने YouTube चैनल पे हर बार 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 लगातार एक ही बात बताती हूँ, जो देंगे रिटर्न में वही मिलेगा। पापा की बदनामी कर रही हैं, आपकी भी बदनामी होगी। अब वो सुधरें या ना सुधरें, कुछ बेडरूम टॉक्स, कुछ बेडरूम बातें बेडरूम तक ही होनी चाहिए, उसे बाहर में जग हसाया ना बनाएं। आपके बेडरूम की बातें आपकी बहनों को पता है, माँ को पता है। आप मैन को रिस्पेक्ट नहीं दे रहे हो। हमेशा आदमी गलत नहीं होता, आदमी फ्लटी होता है और आदमी को कहीं पर भी मौका मिले तो वो चौका मारता है, लेकिन अपनी चीज़ को तिजोरी के अंदर संभाल के रखना आपकी जिम्मेदारी होती है। जब आप कहीं पर भी शिमला, देहरादून घूमने जाती हैं तो आप अपने सारे जेवरों को लॉकर में रखकर जाती हैं, लेकिन जब आप अपनी सहेलियों के साथ या बहनों के साथ कहीं भी घूमने जाती हैं तो ये जानने की भी आप कोशिश नहीं करती कि हस्बैंड को पीछे से खाना कौन देगा, इनकी रूटीन क्या होगी। यानी आज आपकी ज़िंदगी में आपके पति से भी महत्वपूर्ण आपके लिए आपके जेवर हो गए, उनको तो आप एक सेफ जगह पर रखकर आती हैं, लेकिन अपने हस्बैंड के बारे में आप कुछ नहीं सोचती। When you get married, I am not saying you are a गुलाम, लेकिन कोशिश करें जहाँ जाएं साथ जाएं, स्पेस इतना ना दें कि उस खाली जगह को कोई और भर दे। फिल इन द ब्लैंक्स कभी ना छोड़े रिलेशनशिप में। उम्मीद है मेरी ये छोटी सी कामयाबी कोशिश आपके प्यार को कामयाब बनाने के लिए Valentine Day की आपको ज़रूर पसंद आई होगी। लेकिन मेरा वैलेंटाइन आप हैं, मेरा प्यार आप हैं। दुनिया में आप घूमते रहें फिरते रहें और आज Valentine Day बनाने डिनर करने बाहर जाएं और घर में माँ बाप आपके भूखे रहें, उनका मन हर वक्त आपके अंदर लगा रहे, बच्चा कब आएगा, कहीं ड्रिंक तो नहीं कर रहे, क्या नहीं कर रहे। आप घूमने कहीं भी जाएं, आप बहू हैं, आप गर्लफ्रेंड हैं, आप बेटे हैं, याद रखिए कि घर में बैठे हुए बुजुर्ग माँ बाप के खाने का इंतज़ाम आप ही को कर कर जाना है। अगर जिस दिन आपको ये बातें समझ में आ गई उस दिन रिश्तों में कभी दरार नहीं आएगी। माता पिता की सेवा परमो धर्मा है। कितने उपाय कर लीजिए राखी जी, आप जो कहेंगे ना हम वो कर लेंगे, एक पैर पर खड़े होकर हम यमुना में पानी चढ़ा देंगे। लेकिन पापा अगर ये बोलते बेटा क्या है, दिख नहीं रहा आपको, कॉल पे बात कर रहा हूँ, कितना बोलते हो यार, जीना हराम कर दिया इस आदमी ने मेरा। ये बातें मैंने इसी ऑफिस में लोगों को अपने पेरेंट्स को बोलते हुए देखी हैं, बहुत दुख होता है मुझे। प्लीज़ ऐसा मत कीजिए। आप अपने माँ बाप की हज़ार बार बोल रही हूँ, इज्जत मत कीजिए, टाइम मत दीजिए, लेकिन डिसरिस्पेक्ट मत कीजिए। और आज आपकी बीबी अगर आपके माँ बाप के साथ बुरा व्यवहार करे तो इट इज़ यू। अगर फर्स्ट नाइट पर अपनी पत्नी को आप ये जरिया दिखा दें कि मेरे माता पिता दिन है, सुबह है, शाम है, मैं जो हूँ उनकी वजह से हूँ, मैं उन्हें टाइम नहीं दे पाता, मैं तेरे को उतना ही प्यार दूंगा जितना प्यार तू उन्हें देगी। यकीनन कोई बहू, कोई लड़की अपने सास ससुर को घर से बाहर नहीं निकालेगी। It's you wrong, control yourself and understand what is the meaning of प्यार। हाँ, प्यार अगर देश से नहीं किया तो कुछ नहीं किया, अपने मुल्क से, अपने देश से, अपने भारतवर्ष से प्यार करें। भारत को इस वक्त आपकी ज़रूरत है। अच्छा बोलें, अच्छा सोचें, सोशल मीडिया पर अच्छे मैसेजेस दीजिए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, चलते चलते एक बार फिर से that I love you so much and happy Valentine Day. जीवन में है समस्या, नहीं मिल रहा तकलीफों से छुटकारा, नहीं मिल रही मनचाही नौकरी, टूट गया है विश्वास, सास से आपकी बिल्कुल नहीं बनती और खत्म हो गई है आस, भगवान से आपका विश्वास उठ चुका है। टैरो के अठहत्तर कार्ड खोलेंगे भविष्य का राज। सरकारी नौकरी से हैं आप कोसों दूर, कुंडली जगाएगी कुंडली जागरण, कुंडली बताएगी आपका भविष्य। ऊपर से ये जादुई हवाएं, ऊपरी हवाएं, जादू टोना तंत्र विद्याएं, पति पत्नी और वो करना होगा खुद पर विश्वास। दीजिए मुझे भी एक मौका, अपनी कुंडली दिखाइए, टैरो कराइए, लेकिन अपनी जिंदगी को जल्द बदलवाइए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप मुझसे बात कीजिए, फ़ोन कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, आपकी ज़िंदगी के अंदर आएगा ज़बरदस्त बदलाव।